Hello friends, myself DrSunilTanvar, consultant ENT and rhinoplasty surgeon. आज हम फिर आए हैं ईएनटी का रिगार्डिंग कोई अवेयरनेस वीडियो के। दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे फ्रैक्चर नेजल बोन क्या है, फ्रैक्चर नेजल बोन कैसे उसका ट्रीटमेंट है, कैसे उसको रोका जा सकता है। दोस्तों बट वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दिए बेल आइकॉन को प्रेस करना एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे आने वाले अनेक उपयोगी ईएनटी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। दोस्तों जो नेजल बोन फ्रैक्चर है, सबसे पहले जानेंगे क्या है नेजल बोन फ्रैक्चर। दोस्तों जो हमारा नोज है, जो हमारा नोज एक जो बॉडी का ऐसा पार्ट है जो हमारी बॉडी कैविटी के बाहर होता है। तो इस नोज का जो निर्माण है वो ऊपर का जो है वन थर्ड जो हिस्सा है वो एक a pair of nasal bone है, जिससे जो है ये नोज का जो है हमारा निर्माण होता है, उसका स्ट्रक्चर होता है और रेस्ट ऑफ पूरे नोज को वो होल्ड करके रखता है। दोस्तों ये जो नेजल बोन है इसमें बहुत बार जो है वो इसका जो है फ्रैक्चर है, इसका जो कॉमन जो कारण है, बहुत बार जो है क्रिकेट बॉल इंजरी है, रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट है, बच्चा फॉल फ्रॉम हाइट है, फॉल फ्रॉम द बेड है, बहुत बार क्या है फाइटिंग में जो है वो बॉक्सिंग है, वो उसमें क्या है दोस्तों जब इस पर इम्पैक्ट लगता है तो इस नेजल बोन के अंदर फ्रैक्चर हो जाता है। दोस्तों नेजल बोन जब फ्रैक्चर होता है, जब उसके लिए जब अमूमन जब डॉक्टर के पास जाते हैं तो सबसे पहले उसमें एक आपको जो है वो डॉक्टर उसको क्लिनिकली फील करता है एंड अमूमन जो है सेवेंटी एट्टी परसेंट केसेज के अंदर जब हम उसको नेजल बोन को फील करते हैं तो दोस्तों हमें पता लग जाता है कि मोस्टली इसमें मे बी फ्रैक्चर है या नहीं, क्योंकि जो फ्रैक्चर पार्ट है वो हमें फील होता है। आ, दोस्तों उसका कंफर्मेशन करने के लिए एक नेजल बोन का एक्सरे कराया जाता है और एक्सरे के अंदर जो है उसका एंटीरो पोस्टीरो व्यू और लेटरल व्यू में हमें कितना फ्रैक्चर है, कितना अमाउंट में फ्रैक्चर है, कौन-कौन सा जो है पार्ट का फ्रैक्चर हुआ है, वो सब हमें पता लग जाता है। दोस्तों अगर हम बात करते हैं treatment of management of nasal bone fracture, दोस्तों सबसे पहले नेजल बोन का फ्रैक्चर का होता है तो उसमें मेन एक प्रॉब्लम होती है नेजल ब्लीडिंग। सबसे पहले नेजल ब्लीडिंग को मैनेज किया जाता है। उसके बाद में अगर जहाँ पे आ, कोशिश ये करना चाहिए कि उस नेजल बोन फ्रैक्चर का जो है वो रिडक्शन है वो उसी टाइम पे अगर संभव हो जाता है तो बहुत अच्छी बात है। अमूमन जो नेजल बोन फ्रैक्चर होती है उसमें अगर उसी टाइम पे पेशेंट जो है डॉक्टर के पास पहुंच जाता है तो उसको असेसमेंट करके सारा एक्सरे करके उसका डायग्नोसिस बना के उसको क्या है जनरल एनेस्थीसिया दे के और नेजल बोन फ्रैक्चर को रिड्यूस कर दिया जाता है, यानी जो उसकी बोन की ओरिजिनल पोजीशन है उसमें सेटल कर दिया जाता है। दोस्तों बहुत बार क्या है पेशेंट तीन या चार दिन के बाद आता है या रूरल एरिया से आता है, तो उस टाइम पे क्या है कि जो नोज की जो बोन है नोज के उसमें सॉफ्ट टिश्यू में बहुत सारी स्वेलिंग आ जाती है, नोज फूल जाता है, स्वेल हो जाता है। दोस्तों ऐसी कंडीशन के अंदर फर्स्ट पहले पेशेंट को कुछ ट्रीटमेंट दिया जाता है, एंटीबायोटिक्स दिया जाता है, स्वेलिंग कम करने की मेडिकेशन दी जाती है और कम से कम जो है वो सात या आठ दिन बाद जब उसकी स्वेलिंग ठीक हो जाती है, जब हमें ओरिजिनल नोज़ की शेप पता लगती है, फिर उसको रिडक्शन किया जाता है। क्योंकि जब आपको एक बार स्वेलिंग आ गई तो उसमें क्या है, नो नेजल बोन का फ्रैक्चर अगर आप करोगे तो उसकी ओरिजिनल शेप का हमें पता नहीं लगता। दोस्तों नेजल बोन के बाद नाक की जो है विकृति है वो हो जाती है। तो अगर आपको Nasal Bone fracture से पहले भी आपका नोज टेढ़ा था या इसमें कोई विकृति थी तो अपने को चिकित्सक को बताना चाहिए, जिससे उसका मैनेजमेंट उस टाइम पे अगर होता है तो कंप्लीट राइनोप्लास्टिक सर्जरी के माध्यम से कर सकते हैं या ओनली Nasal Bone fracture का रिडक्शन ही करना है। दोस्तों ये है कारण और उसका ट्रीटमेंट, बट उसके प्रिवेंशन के लिए दोस्तों जब भी आप ऐसा कोई गेम खेल रहे हैं जहाँ पे क्रिकेट बॉल इंजरी है या कोई रोड ट्रैफिक का है, तो दोस्तों आपको you should wear your helmet playing के टाइम पे भी, और अपने नोज़ का क्या है प्रोटेक्शन करना चाहिए। क्योंकि बहुत बार क्या होता है कि दोस्तों हमने ये देखने को मिलता है कि Nasal Bone fracture हो गया, बट उसके जो पेरेंट्स हैं या अटेंडेंट हैं वो कीन टू डू नहीं है, वो ये नहीं चाहते कि इसका रिडक्शन हो। दोस्तों ऐसा नहीं करना चाहिए। अगर एक चिकित्सक ने उसकी सलाह दी है रिडक्शन की तो उसको ज़रूर रिड्यूस कराना चाहिए, क्योंकि वो नोज पे जो आपका फ्रैक्चर पार्ट है वहाँ कैल्शियम जमा होके और एक बम्प या जो है आपकी विकृति ऐसी रहेगी कि आपको बाद के लिए भी नोज जो है वो टेढ़ा और मेढ़ा जो है वो आपको बेडोल और नोज विकृत दिखेगा। इसलिए समय पे उसका इलाज करा लोगे तो आगे जो है लाइफ में प्रॉब्लम नहीं आएगी। सो दोस्तों I think this information regarding the fracture nasal bone is useful for you. You can share this information to your family, friends and colleagues just to create awareness about the fracture nasal bone. Thank you.